नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम अपने चैप्टर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्नों को हल करते हैं। अब यहाँ पर पहले प्रश्न में हमसे ये पूछा जा रहा है कि दिए गए परिपथ में x व y बिंदुओं के मध्य तुल्य प्रतिरोध की गणना कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आप संरचना देख रहे हैं, ये संरचना व्हीट स्टोन सेतु को प्रदर्शित कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि यहाँ पर देखिए, एक भुजा पर पंद्रह ओम का प्रतिरोध है, दूसरे भुजा पर भी पंद्रह ओम का प्रतिरोध है, तीसरे भुजा पर तीस ओम का प्रतिरोध है और चौथे भुजा पर तीस ओम का प्रतिरोध है और विकर्ण पर यहाँ पर चालीस ओम का प्रतिरोध दिया गया है। तो ये जो संरचना है, यह यहाँ पर व्हीट स्टोन सेतु को प्रदर्शित कर रहा है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो विकर्ण होता है, विकर्ण पर हम गैल्वेनोमीटर को यानी धारा मापी को संयोजित कर देते हैं। तो 40 ओम का जो प्रतिरोध है, यह धारा मापी के साथ संयोजित किया गया है। अब यहाँ पर देखिए, अगर सेतु संतुलित हो तो हम कौन सा फार्मूला यूज करते हैं? तो देखिए, संतुलन की अवस्था में, संतुलन की अवस्था में जो हम सूत्र इस्तेमाल करते हैं, इसका मान हो जाएगा P बटे Q is equal to R बटे S, और इसी फार्मूले का इस्तेमाल हम करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर P की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 15 ओम हो जाएगी, 15 ओम लिख देंगे। और यहाँ पर Q की वैल्यू भी 15 ओम हो जाएगी, इसे यहाँ पर लिख देंगे। और R बटे S की वैल्यू हो जाएगी 30 बटे तीस। अब यहाँ पर आप इस व्हीट स्टोन सेतु को देखिए, ये जो व्हीट स्टोन सेतु है यह पूरी तरीके से संतुलित है। तो जब पूरी तरीके से संतुलित होगा तो 40 ओम का जो प्रतिरोध होगा, इस प्रतिरोध से कोई भी धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो जब इससे कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी तो यहाँ पर इसे हम हटा देंगे कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर इसे हमने हटा दिया। अब यहाँ पर आपका परिपथ कुछ इस प्रकार से निर्मित हो गया है। अब यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, 15 ओम का प्रतिरोध और 15 ओम का प्रतिरोध, ये दोनों आपस में श्रेणी क्रम में है, और 30 ओम का प्रतिरोध और 30 ओम का प्रतिरोध, ये दोनों भी आपस में श्रेणी क्रम में है।
तो यहाँ पर इनके तुल्य प्रतिरोध की गणना करेंगे। देखिए यहाँ पर इसके तुल्य प्रतिरोध को R1 और इन दोनों तुल्य प्रतिरोध को हम R2 मान लेंगे। तो यहाँ से R1 की वैल्यू क्या होगी? देखिए R1 का मान हो जाएगा 15 ओम प्लस 15 ओम। अब यहाँ से R1 की वैल्यू हो जाएगी R1 is equal to 30 ओम। अब यहाँ पे R2 की वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ से R2 की वैल्यू हो जाएगी 60 ओम। देखिए इस प्रकार से यहाँ पर हम 30 ओम और 30 ओम इन दोनों को जोड़ देंगे तो यहाँ से 60 ओम मान प्राप्त हो जाएगा। तो इन दोनों का हमने तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कर लिया। तो यहाँ पर जो सर्किट आप देख रहे हैं ये सर्किट परिवर्तित हो जाएगा। अब सर्किट यहाँ पर किस प्रकार से परिवर्तित होगा? तो यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से परिवर्तित हो जाएगा। एक सिरे पर हम 30 ओम का प्रतिरोध जोड़ देंगे और दूसरे सिरे पर हम 60 ओम का प्रतिरोध जोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखिए 30 ओम का प्रतिरोध और 60 ओम का प्रतिरोध ये दोनों आपस में समांतर क्रम में है, तो इनका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? तो यहाँ पर देखिए इनके तुल्य प्रतिरोध को हम R से व्यक्त कर देंगे। तो यहाँ से वन अपॉन आर की वैल्यू हो जाएगी one upon R one plus one upon R two. अब यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट करेंगे। तो यहाँ से देखिए वन अपॉन आर वन की वैल्यू कितनी होगी? इसका मान हो जाएगा एक बटे तीस प्लस एक बटे are to की वैल्यू हो जाएगी एक बटे साठ और ये हो जाएगी एक बटे आर की वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर तीस और साठ का लासा साठ हो जाएगा और यहाँ से मान हो जाएगा दो और यहाँ पे मान हो जाएगा एक और ये हो जाएगी एक बटे आर की वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसे हम सॉल्व करेंगे तो इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वन अपॉन आर की वैल्यू हो जाएगी तीन बटे साठ और यहाँ पर देखिए तीन से हम साठ में भाग देंगे तो यहाँ पे मान बीस प्राप्त हो जाएगा और यहाँ से आर की वैल्यू हो जाएगी बीस ओम। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने जो सर्किट निर्मित किया था इस सर्किट का जो तुल्य प्रतिरोध होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी बीस ओम। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर इस प्रश्न में हमसे ये पूछा जा रहा है कि चित्र में दर्शाए परिपथ में ए तथा बी बिंदुओं के मध्य तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर ए बिंदु है और यहाँ पर बी बिंदु है और इन दोनों बिंदुओं के मध्य में इतने सारे प्रतिरोध संयोजित किए गए हैं और हमें इनके तुल्य प्रतिरोध की गणना करनी है। अब यहाँ पर आप जो परिपथ देख रहे हैं यह परिपथ यहाँ पर व्हीट स्टोन सेतु को प्रदर्शित कर रहा है। देखिए यहाँ पर ए बिंदु से जुड़ता हुआ एक प्रतिरोध लगा हुआ है और यह डी बिंदु पर जाकर के लग रहा है। तो यहाँ पर दो प्रतिरोध जुड़े हुए हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर भी दो प्रतिरोध आपस में संयोजित किए गए हैं और इनके विकर्ण पर एक प्रतिरोध संयोजित किया गया है। तो ये संरचना यहाँ पर व्हीट स्टोन सेतु को प्रदर्शित कर रहा है। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर अगर ये व्हीट स्टोन सेतु को प्रदर्शित कर रहा है तो संतुलन की अवस्था में व्हीटस्टोन सेतु के लिए फार्मूला क्या होता है? देखिए, संतुलन की अवस्था में यहाँ पर जो फार्मूला होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी P बटे Q is equal to R बटे S। तो यहाँ पर हम इसे संतुलित कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर व्हीटस्टोन सेतु को एक सुव्यवस्थित चित्र के अनुसार बनाना हो तो हम कैसे बनाएंगे? तो यहाँ पर इसका परिपथ कुछ इस प्रकार से निर्मित हो जाएगा। अब यहाँ पर जो संतुलन की अवस्था है तो इसके अनुसार फार्मूला क्या होगा? तो यहाँ से फार्मूला हो जाएगा स्मॉल आर बटे small r is equal to small r बटे स्मॉल आर. देखिए, जितनी भी भुजाएं आप देख रहे हैं, सारी भुजाओं पर जितने प्रतिरोध जुड़े हुए हैं, प्रतिरोध का मान स्मॉल आर है। तो इस प्रकार से P बटे Q is equal to R बटे S की जो वैल्यू होगी उसका मान हम यहाँ पर कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पर जो व्हीटस्टोन सेतु देख रहे हैं, इस व्हीटस्टोन सेतु के संतुलित होने के बाद CD भुजा पर जो प्रतिरोध लगा हुआ है इससे कोई भी धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो जब कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी तो यहाँ पर CD भुजा को हम रिप्लेस कर देंगे, हटा देंगे। तो यहाँ पर जब इस भुजा को हम हटा देंगे तो जो नए परिपथ का निर्माण होगा वह कुछ इस प्रकार से होगा। देखिए, यहाँ पर हमने CD भुजा को हटा दिया है, यानी इस प्रतिरोध को हटा दिया, तो अब यहाँ पर नए सर्किट का निर्माण कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। अब यहाँ पर आप इस सर्किट को ध्यान से देखिए, जब इसे आप ध्यान से देख रहे हैं तो यहाँ पर एसी भुजा और सीबी भुजा, इन दोनों भुजाओं पर जो प्रतिरोध जुड़ा हुआ है, ये दोनों प्रतिरोध आपस में श्रेणी क्रम में है। और यहाँ पर एडी भुजा और बीडी भुजा, इन दोनों पर भी प्रतिरोध आपस में जुड़े हुए हैं और ये दोनों प्रतिरोध भी आपस में श्रेणी क्रम में है। तो हम यहाँ पर इनके तुल्य प्रतिरोध को ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इनके तुल्य प्रतिरोध को R1 और इसके तुल्य प्रतिरोध को हम R2 से व्यक्त कर देंगे। तो यहाँ से R1 की वैल्यू क्या होगी? देखिए, R1 की वैल्यू हो जाएगी small r plus small r और इसकी वैल्यू हो जाएगी टू स्मॉल आर, और यहाँ पर R2 की वैल्यू भी हो जाएगी टू आर. तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने इनके तुल्य प्रतिरोध को ज्ञात कर लिया। तो यहाँ पर देखिए, जब हम इनका तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कर लेंगे तो यहाँ पर ये जो सर्किट निर्मित हुआ है, ये सर्किट एक बार फिर से परिवर्तित हो जाएगी। किस प्रकार से? तो यहाँ पर जो निर्मित होने वाला सर्किट है वह कुछ इस प्रकार से परिवर्तित हो जाएगा। देखिए, यहाँ पर एक भुजा पर टू आर का प्रतिरोध हो जाएगा और दूसरे भुजा पर भी टू आर का प्रतिरोध हो जाएगा। तो यहाँ पर अब हम ए और बी बिंदुओं के बीच में तुल्य प्रतिरोध की गणना करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो उत्पन्न होने वाला तुल्य प्रतिरोध है इसे हम आर मान लेंगे। अब यहाँ पर देखिए, टू आर का प्रतिरोध और टू आर का प्रतिरोध, ये दोनों एक दूसरे के समांतर क्रम में स्थित है। तो जब प्रतिरोध समांतर क्रम में स्थित हो तो उनके तुल्य प्रतिरोध की गणना करने के लिए हम फार्मूला इस्तेमाल करेंगे one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two, और इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वन अपॉन आर वन की वैल्यू हो जाएगी एक बटे टू आर और वन अपॉन आर टू की वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन टू आर और ये हो जाएगी वन अपॉन आर की वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से हम लासा लेंगे, टू आर हो जाएगा और यहाँ से वैल्यू हो जाएगी टू और ये हो जाएगी वन अपॉन आर की वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए, ये दो और ये दो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से कैपिटल आर की वैल्यू हो जाएगी स्मॉल आर. तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने निर्मित होने वाले व्हीट स्टोन सेतु उसके तुल्य प्रतिरोध की गणना कर ली और इसकी वैल्यू हो जाएगी स्मॉल आर. अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे ये पूछा जा रहा है कि किसी 1.5 वोल्ट विद्युत वाहक बल के सेल द्वारा विभवमापी ताप पर संतुलन बिंदु एक सिरे से 60 सेंटीमीटर दूरी पर प्राप्त होता है। यदि तार की कुल लंबाई 100 सेंटीमीटर हो तो तार के दोनों सिरों के मध्य विभवांतर ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें मालूम है विभवमापी के सिद्धांत के अनुसार कि जो विभवांतर होता है वह लंबाई के समानुपाती होता है, यानी एल के समानुपाती होता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से हमें फार्मूला मिल जाएगा V is equal to K into L। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो V की वैल्यू है इसका मान है एक दशमलव पांच वोल्ट, इस वैल्यू को हम नोट कर लेंगे। और यहाँ पर जो L की वैल्यू है इसका मान है 60 सेंटीमीटर, इस वैल्यू को भी हम नोट कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए हम इस फार्मूले में सभी मान को पुट करेंगे। तो V की जगह पर हम एक दशमलव पांच लिखेंगे, K को हम ऐसे ही उतार देंगे और L के स्थान पर हम 60 लिख देंगे और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर एक। अब यहाँ पर आप इस प्रश्न में देखिए, प्रश्न में हमसे ये कहा जा रहा है कि तार की जो कुल लंबाई है इसका मान है 100 सेंटीमीटर। तो 100 सेंटीमीटर लंबाई के तार के सिरे पर जो विभवपात होगा इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ पर देखिए विभवपात यानी जो E की वैल्यू हो जाएगी इसका मान हो जाएगा K गुणे सौ और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम समीकरण दो को समीकरण एक से भाग देंगे। तो समीकरण दो को समीकरण एक से भाग देने पर मान क्या प्राप्त होगा? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी E बटे वन पॉइंट फाइव। देखिए बाएं पक्ष को बाएं पक्ष से भाग देंगे और दाहिने पक्ष को दाहिने पक्ष से भाग देंगे। तो यहाँ पर दाहिने पक्ष में मान हो जाएगा K गुणे सौ बटे में हम लिख देंगे K गुणे साठ। अब यहाँ पर देखिए K से K कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा E बटे one point five is equal to सौ बटे साठ। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से हमें E की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो जब हम E का मान कैलकुलेट करेंगे तो 1.5 का 100 में हम गुणा कर देंगे। तो यहाँ से E की वैल्यू हो जाएगी 1.5 इंटू हंड्रेड और बटे में हम 60 लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए कुछ कैंसिल हो रहा है, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर ये दशमलव इस जीरो से कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से E की वैल्यू हो जाएगी पंद्रह बटे छह। अब यहाँ पर देखिए इसे थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पर तीन पचे पंद्रह, तीन दूना छह और यहाँ से E की वैल्यू हो जाएगी 2.5 और इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक यहाँ पर वोल्ट प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने ये ज्ञात कर लिया कि विभवांतर की वैल्यू क्या है, यानी तार का जो दोनों सिरा है इन दोनों सिरों के मध्य में जो विभवांतर होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी E is equal to two point five volt. अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर इस प्रश्न में हमसे ये पूछा जा रहा है कि दिए गए परिपथ में ए बी एक समरूप तार है जिसकी लंबाई एक मीटर व प्रतिरोध का मान 10 ओम है। इसके श्रेणी क्रम में 2 वोल्ट विद्युत वाहक बल व नगण्य आंतरिक प्रतिरोध का सेल E1 एक प्रतिरोध R जोड़ा जाता है। टर्मिनल A को 100 मिलीवोल्ट विद्युत वाहक बल के एक विद्युत रासायनिक सेल E2 तथा एक धारा मापी G से भी संयोजित किया जाता है। इस अवस्था में संतुलन बिंदु A से 40 सेंटीमीटर लंबाई पर प्राप्त होता है। R प्रतिरोध की गणना कीजिए। यदि सेल E2 का विद्युत वाहक बल 300 मिलीवोल्ट हो तो संतुलन बिंदु कहां पर प्राप्त होगा? यानी यहां पर हमें कैपिटल आर और L1 की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम ये ज्ञात करते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या चीजें दी गई हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर E1 की वैल्यू दी गई है और इसका मान है 2 वोल्ट और इस मान को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। इसके पश्चात यहाँ पर E2 की वैल्यू दी गई है और इसका मान हो जाएगा 100 गुणे दस की घात माइनस तीन वोल्ट। इस मान को भी यहाँ पे नोट कर लेंगे। इसके पश्चात यहाँ पर L2 की वैल्यू दी गई है और इसका मान हो जाएगा 40 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर और क्या चीजें दी गई हैं, तो यहाँ पर L की वैल्यू दी गई है और इसका मान दिया गया है एक मीटर, या इसके इसे हम लिख देंगे 100 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर स्मॉल आर की वैल्यू भी दी गई है और इसका मान हो जाएगा 10 ओम और इन सभी मान को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए, अगर हमें विभव प्रवणता की वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसका मान हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो यहाँ पर देखिए, विभव प्रवणता को कैलकुलेट करने के लिए एक फार्मूला होता है K is equal to E two upon L two is equal to E one upon L into small R बटे capital R plus small R, और इसी फार्मूले की सहायता से हम विभव प्रवणता की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें फार्मूला भी ज्ञात है और सभी मान भी ज्ञात है, तो इन सभी वैल्यूज को इसी फार्मूले में हम पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, E2 की वैल्यू कितनी है, इसका मान दिया गया है 100 गुणे दस की घात माइनस तीन, इस मान को यहाँ पर हम नोट कर देंगे। बटे में हम L2 की वैल्यू को लिखेंगे और इसका मान 40 दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए, बराबर के इस तरफ, तो यहाँ पर E1 दिया गया है, इसका मान है 2 वोल्ट, बटे में हम L लिख देंगे। L की वैल्यू कितनी है, इसका मान है 100 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखिए, स्मॉल आर की वैल्यू कितनी है, इसका मान 10 दिया गया है, बटे में हम लिख देंगे आर प्लस दस। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से ये जीरो और ये जीरो कैंसिल हो जाएगा और 4 से हम 10 में भाग देंगे तो यहाँ पे मान प्राप्त हो जाएगा 2.5। अब यहाँ पर देखिए, ये जीरो और ये जीरो कैंसिल हो जाएगा और 2 से 10 में भाग देंगे तो इसका मान हो जाएगा 5। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से हमें मान प्राप्त हो जाएगा 2.5 point five into ten raise power minus three.
Is equal to one upon five into one upon R plus ten और इसे हम इस प्रकार से लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये टर्म एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आर प्लस टेन को हम इस साइड में लेकर जाएँगे और 2.5 point five into ten raise power minus three को इस साइड में लेकर के आएँगे। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी r plus ten is equal to one upon five और यहाँ से वैल्यू हो जाएगी one upon two point five into ten raise power minus three. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी one upon five into one upon two point five into, यहाँ पर देखिए ten raise power minus three को ऊपर लेकर के जाएँगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी ten raise power plus three. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 2.5 दिया हुआ है तो अगर हमें दशमलव हटाना हो तो हम कैसे हटाएँगे? देखिए ऊपर हम 10 बढ़ा देंगे तो यहाँ से दशमलव हट जाएगा, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ पे 5 से 10 में भाग देंगे तो इसकी वैल्यू 2 हो जाएगी, और यहाँ से 2 में हम यहाँ पे दो जीरो बढ़ा देंगे और आगे हम 10 लिख देंगे और बटे में हम 25 लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए 25 से हम 200 में भाग देंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 8 और यहाँ से ये हो जाएगी r plus ten की वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को हम एक बार फिर से सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ से r plus ten की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ पे इसका मान हो जाएगा 80 और यहाँ से r की वैल्यू हो जाएगी 80 माइनस दस। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से r की वैल्यू हो जाएगी 70 और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर ओम प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने प्रतिरोध के मान को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, अभी हमारा प्रश्न हल नहीं हुआ है, अभी हमसे ये पूछा जा रहा है कि यदि सेल E2 का विद्युत वाहक बल 300 मिली वोल्ट हो तो संतुलन बिंदु कहाँ पर प्राप्त होगा। तो यहाँ पर देखिए, संतुलन बिंदु प्राप्त करने के लिए हमारे पास एक फार्मूला होता है E2 upon E one is equal to L two upon L one, और इसी फार्मूले की सहायता से हम संतुलन बिंदु को प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पर संतुलन बिंदु L2 है, तो L2 की वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। तो इसके लिए फार्मूला हो जाएगा L2 is equal to E two upon E one into L one, और इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से L2 की वैल्यू हो जाएगी L2 is equal to E two. देखिए इस बार E2 की जो वैल्यू है इसका मान है 300 मिली वोल्ट, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 300 गुणे दस की घात माइनस तीन बटे E one. E one की वैल्यू कितनी होगी, तो E1 का मान यहाँ से लिख देंगे, E1 की वैल्यू हो जाएगी 100 गुणे दस की घात माइनस तीन वोल्ट। देखिए सारी चीजें चेंज हो गई हैं, तो यहाँ पर E1 की वैल्यू ये हो जाएगी, तो E1 का मान हो जाएगा 100 गुणे दस की घात माइनस तीन गुणे L one. L one की वैल्यू कितनी होगी, तो इसका मान हो जाएगा 40 सेंटीमीटर और यहाँ पर हम 40 लिख देंगे। अब इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे तो 10 की घात माइनस तीन, दस की घात माइनस तीन कैंसिल हो जाएगा और ये दो जीरो कैंसिल हो जाएँगे। तो यहाँ से L2 की वैल्यू हो जाएगी देखिए 30 गुणे चालीस और इसका मान हो जाएगा 120 और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका जो मात्रक होगा वह हो जाएगा सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो संतुलन बिंदु है, इस संतुलन बिंदु को भी हमने कैलकुलेट कर लिया। कब कैलकुलेट कर लिया? जब सेल E2 का विद्युत वाहक बल 300 मिली वोल्ट हो गया तो संतुलन बिंदु का मान हो जाएगा 120 सेंटीमीटर।